Alright everyone, welcome back to our YouTube channel. इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं The Hundred वुमेन्स कंपटीशन का मैच नंबर थर्टी जो कि सदर्न ब्रेव और वेल्श फायर के बीच खेला जाएगा। The rose bowl Southampton पे जो है मैच होने वाला है। मैच रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, प्लेयर के डिटेल्स, स्टैट्स, सब चीज़ें आपके साथ वीडियो में शेयर करूंगा। वीडियो को एंड तक पूरा बिना स्किप करे देखिए और वीडियो पसंद आते तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, पचास परसेंट जो है जो बारिश के चांसेस हैं, शावर्स जो है नज़र आ रहे हैं, तो थोड़ा जो है बारिश का एक जो है रहने वाला है खतरा, तो उस चीज़ का ध्यान रखना और उसके बाद ही अपना इन्वेस्टमेंट करना। मैं बोलूँगा टॉस तक वेट करो, टॉस के बाद ही अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा लेना, बाकी जो नॉर्मल इन्वेस्टमेंट रखना है वो आप रख सकते हो, ठीक है। इस वेन्यू पे जो द रोज़ बाउल साउथहैम्पटन है, यहाँ पे सोलह मैचेस खेले जा चुके हैं वुमेन्स हंड्रेड फॉर्मेट में। बैटिंग फर्स्ट ने आठ जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने सात मैचेस जीते हैं, वन थर्टी फाइव का जो है यहाँ पे एवरेज टोटल पहला इनिंग में निकल के आता है। और अगर रिसेंट कुछ मैचेस को देखते हैं, 155 ट्रेंट रॉकेट ने बनाया था और सदर्न ब्रेव वुमन चेज नहीं कर पाए थे। उससे पहले सदर्न ब्रेव ने बनाए थे 136 जो मैनचेस्टर ओरिजिनल्स ने चेज कर लिया था। बेथ मूनी का इनिंग बहुत अच्छा आया था। और सदर्न ब्रेव ने इस वेन्यू पे जो पहला मैच हुआ इस सीजन का वुमेन्स हंड्रेड का, तो उसमें उन्होंने बनाया 151 जिसको लंदन स्पिरिट्स ने चेस कर लिया था। और इंग्लैंड वर्सेस कीवीज का एक मैच है, यानी जो न्यूजीलैंड है उनका एक मैच है जहां पे बैटिंग फर्स्ट वाली टीम ने विन किया। ये टी ट्वेंटी मैच है, तो इसको आप अगर हटा भी देते हो, अगर बस रेफरेंस के तौर पर लेना है और उसके बाद हटा देना है, तो चेजिंग साइड ने विन किया, चेजिंग साइड ने विन किया। सिर्फ लास्ट मैच है जहाँ पे डिफेंडिंग साइड ने विन किया। तो मैं इतना ज़रूर बोलूँगा चेज करना कन्वेंशनल है, यहाँ पे हो सकता है, पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक एक दो मैचेस ऐसे होंगे आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे काफ़ी क्लोज मार्जिन से आके जो है डिफेंडिंग साइड ने विन किया है। तो मैं कहूँगा चेस करना फिर भी जो है बहुत ही बेहतर रहने वाला है। और बैटिंग फर्स्ट के लिए भी उतना ज़्यादा बुरा रिकॉर्ड नहीं है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आठ और सात का स्प्लिट है, तो डेफिनेटली आप दोनों इनिंग को बराबर यहाँ पे मान के चल सकते हो। बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स में मैं ज़्यादा यहाँ पे क्रूशल मान रहा हूँ कि आप ऑफ ब्रेक बॉलर्स के ऊपर खास ध्यान रखना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। और right arm medium fast bowlers पहला इनिंग में और ऑफ ब्रेक बॉलर्स जो है आपको दोनों इनिंग में लेके चल रहे हैं, ठीक है ये। और लेग ब्रेक बॉलर्स आपके लिए सिर्फ सेकंड इनिंग के लिए थोड़े काम आ सकते हैं। और I think slow left arm orthodox दोनों इनिंग में उनका बराबर ही रोल रहा है। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर्स ने सेकंड इनिंग में थोड़ा बहुत इंप्रेस किया ज़रूर है, लेकिन ज़्यादा फोकस आपका यहाँ पे होना चाहिए ऑफ ब्रेक और right arm medium fast bowlers के ऊपर। ये जो पुरानी स्लाइड को पसंद करते हैं उन लोगों के लिए सेम स्लाइड मैंने यहाँ पे ऐसे लगाई हुई है, आप अगर इसको देखना चाहते हैं तो इसको देख के भी समझ सकते हैं जो चीज़ मैं समझाना चाहता था, ठीक है। पहला इनिंग में पेसर्स ने अच्छा किया है, सेकंड इनिंग में स्पिनर्स ने अच्छा किया है, जो इस स्लाइड से आपको थोड़ा बहुत पता चल रहा है। सदर्न ब्रेव की प्लेइंग इलेवन को देख लेते हैं। और जैसे बोला कि वेन्यू पे बारिश के चांसेस हैं, यहाँ पे भी मेरे यहाँ पे भी जो है बारिश हो रहा है, तो हो सकता है आपको थोड़ा बहुत जो यहाँ पे गरजने की आवाज़ सुनाई दे, तो उसको इग्नोर कर लेना, ठीक है। सदर्न ब्रेव की बात करते हैं, तो स्मृति मंधाना के साथ ओपन करेंगे डैनी वायट के साथ। अब देखो इनका जो अभी मतलब ये लास्ट मैच होने वाला है दोनों टीम्स के लिए, लेकिन सदर्न ब्रेव के लिए ये सीज़न उतना अच्छा रहा नहीं है। खासकर स्मृति मंधाना के आने तक इनका स्ट्रगल वैसे चल रहा था, लेकिन मंधाना जब आई तो एक दो मैचेस इनको सेट होने में लगे और उसके बाद अब जाके लास्ट मैच में उन्होंने थोड़ा बहुत बेहतर परफॉर्मेंस दिया है। बाकी एक दो मैचेस जो उन्होंने जो है परफॉर्म नहीं किया, उन मैचेस में काफ़ी क्रूशल विक्ट्रीज निकालने थे और वो नहीं हो पाए। और सदर्न ब्रेव हो सकता है उसकी वजह से, और दूसरे भी एंगल्स हैं जहाँ पे उनके बॉलर्स ने बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाए, तो वहाँ पे फील्डिंग में थोड़े बहुत जो है पे इनएफिशिएंसी दिखी है। तो ओवरऑल सब चीज़ों की वजह से अभी ये बॉटम पे हैं और I think season जो है यहाँ पे एंड हो रहा है और नेक्स्ट सीज़न के लिए काफ़ी सारा चीज़ें जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क खड़े होते हैं सभी प्लेयर्स के ऊपर, तो देखना पड़ेगा। खासकर कैप्टनसी इन्होंने चेंज किया, जॉर्जिया एडम्स को कैप्टन बनाया, तो ये क्या चीज़ें सही थी, सब चीज़ें देखनी पड़ेंगी। तो अभी ये लोग हो सकता है बेंच से कुछ प्लेयर्स को चांस दे दे, बेंच के प्लेयर्स देख लेना इंपॉर्टेंट है। केटी जोन्स ये एक प्लेयर है जो इन्होंने रिसेंट में जो है ऑक्शन में पिक किया था, देन मतलब ड्राफ्ट में पिक किया था। सोफी लफ और Mary Taylor, Mary Taylor I think ये दो प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे वाइल्ड कार्ड पिक से। खास करके यहाँ पे मेरी टेलर मेरे को ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है, अगर प्लेइंग इलेवन में आती हैं तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग कराती हैं, काफ़ी अच्छी बॉलर है, स्विंग वगैरह इनको अच्छी मिलती है। Kylia Murray right arm off break bowler, अगर अगेन ये इनका बॉलिंग ना पाँच या दस गेंदे लास्ट सीजन मिलती थी, तो बस इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ा यहाँ पे इनके साथ हो सकता है खतरा हो आपको पिक करने में, क्योंकि ग्रैंड लीग में ही ट्राई करो, स्मॉल लीग के लिए ऑप्शन अच्छी नहीं है। लेकिन मेरी टेलर अगर खेलती हैं तो वो आपके लिए स्मॉल लीग में बेहतर ऑप्शन बन सकती हैं। यहाँ पे जो प्लेइंग इलेवन है इनमें कौन से प्लेयर खेल सकते हैं, कौन से प्लेयर नहीं खेल सकते। I think मेरे को लगता है कोलमैन के जो है यहाँ पे बाहर जाने के चांसेस ज़्यादा नजर आ रहे हैं। कोलमैन बेंच पे जाएंगी, कैलिया मूरे या हो सकता है मेरी टेलर में से कोई एक जो है प्लेइंग इलेवन में पार्ट बने, और फ्रेया केम्प या जो है माया बूशिए में से या नियोमी दत्तानी में से कोई एक बाहर जाएगा। तीन, इन तीन बैटर्स में से कोई एक बाहर जाएगा और उनकी जगह हो सकता है यहाँ पे केटी जोन्स या सोफी लफ को जो है चांस मिले। खासकर मेरे को लगता है सोफी लफ को चांस देना चाहिए, जो I think next season के लिए काफ़ी अच्छा है, जो यहाँ पे इंकरेजमेंट हो सकता है। परफॉर्मेंस अच्छा दिया है, डोमेस्टिक लेवल पे अच्छा किया था जो है यहाँ पे शार्लेट एडवर्ड्स कप वगैरह में, तो I think मेरे को लगता है वो एक चांस यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन से हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। काफ़ी सारे रिक्वेस्ट आए थे कि अलग अलग स्टैट्स के लिए, खासकर मेरे आ, मतलब पर्सनल अकाउंट्स पे, तो बहुत सारे लोगों के जो यहाँ पे मैसेज आए हैं, तो मेरे को अच्छा लगा कि इतना ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है और जो है सब लोग का जो है फीडबैक लेने में मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो आने वाले मैचेस में मैं कुछ और भी एडिशनल स्टैट्स जो मैं आपके रिक्वेस्ट किए हैं तो वो ऐड करने की कोशिश करूंगा। फिलहाल जो मेरे इंपॉर्टेंट प्लेयर इस मैच में होने वाले हैं, डैनी वाइट, इस वेन्यू पे इनका एक्सीलेंट रिकॉर्ड है, मैं इनको पिक करने वाला हूँ हर मैच में। आप इनिंग वाइज भी आगे चेक करो तो पता चलेगा। तो डैनी वाइट मैं लेने वाला हूँ। और Smriti Mandhana I think quality player है, तो आप इनको छोड़ना नहीं चाहोगे स्मॉल लीग्स के लिए। Georgia Adams and I think आपके लिए यहाँ पे क्लोई ट्रियन भी इंपॉर्टेंट बनती हैं स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होने की वजह से। उसके अलावा यहाँ पे आपको लॉरेन बेल और लॉरेन चीटल, खासकर लॉरेन बेल के ऊपर ज़्यादा फोकस करो, ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और I don't think so दूसरे कोई भी प्लेयर उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन रहे हैं, तो मैं फिलहाल इतने ही प्लेयर आपको सदर्न ब्रेव की तरफ से डिफॉल्ट ऑप्शंस में से दे रहा हूँ। इनकी ये रिसेंट जो है बॉलिंग स्लाइड है जो इन्होंने जो है रिसेंट मैचेस खेले हैं, अवे होम सब मैचेस का मैंने यहाँ पे लेखा जोखा लिखा हुआ है, आराम से आप देख सकते हो और पढ़ सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं। ओके, वेल्श फायर की जो प्लेइंग इलेवन है इसको देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें हो सकती है आपको देखने को मिले, क्योंकि इनके लिए ना ये मैच जीतना इंपॉर्टेंट है। जितना सदर्न ब्रेव के लिए कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता रिजल्ट, लेकिन वो जीतना चाहेंगे ज़रूर। यहाँ पे वेल्श फायर के लिए ना खोने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि अभी नंबर वन पोजीशन पे है लीडर बोर्ड में, लेकिन नीचे जितने भी टीम्स हैं उनके भी लगभग उतने ही पॉइंट बन रहे हैं। और अगर आने वाले एक दो मैचेस नीचे वाली टीम से ट्रेंट रॉकेट का एक बचता है, I think Oval Invincibles का भी एक बचता है, तो उन मैचेस में लंदन स्पिरिट के मैचेस खत्म हो गए हैं, वो सेकंड पोजीशन पे हैं। लेकिन अगर इस मैच को ये हारते हैं, सिर्फ पॉइंट फाइव का I think जो है स्कोर डिफरेंस बन रहा है, मतलब जो आ, मतलब रन रेट है वो निकल के आ रहा है, तो अगर ये हार जाते हैं इस मैच को तो फिर ये सेकंड पोजीशन पे या थर्ड पोजीशन पे भी जो है यहाँ पे खिसक सकते हैं। तो इनके लिए जीतना इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। I don't think so यहाँ पे प्लेइंग इलेवन में कोई भी चेंज करने वाले हैं लोग। टैमी बोमोंट ओपन करेंगे सोफिया डंकली के साथ, हेली मैथ्यूज वन डाउन पे खेलेंगी, सेरा ब्राइस काफ़ी अच्छे फॉर्म पे हैं। अगर आप टॉप फोर देखते हो इनका सबसे बेस्ट फॉर्म में है और इवन टॉप फाइव इनका पूरा पूरा फॉर्म में चल रहा है, इसीलिए ये लोग टॉप पे हैं, क्योंकि इनके पास क्वालिटी ऑलराउंडर्स हैं, बॉलर्स अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और इनके बैटर्स काफ़ी गजब का परफॉर्मेंस दे रहे हैं। कोई ना कोई एक जो है मैच विनर हर मैच में निकल के आ जाता है। नीचे कुछ मैचेस में शबनम इस्माइल नहीं खेली थी, I think तीन मैचेस I think नहीं खेली थी, तीन मैचेस I think तीन ही मैचेस थे जहाँ पे वो नहीं खेली थी, लेकिन उनके एब्सेंस में जो काम है वो फ्रेया डेविस ने संभाला और उन्होंने एक्सीलेंट डेथ में बॉलिंग कराई और लास्ट मैच में ना उसका इनको रिवॉर्ड मिला। शबनम इस्माइल के होते हुए इनको जो है लास्ट सेट बॉलिंग मिली थी, जो कि बहुत बड़ा आपके लिए एक बूस्ट रहेगा अगर आप एक प्लेयर हैं जो यंग हैं, अभी नए निकल के आए हैं, शबनम इस्माइल जैसी बड़ी प्लेयर है आपकी टीम में, लेकिन स्टिल उनको 90 से 95 के बीच में डलवाया जाता है और आपको 95 से 100 के बीच में डलवाया जाता है। तो इसका जो इससे पता चलता है कि ट्रस्ट जो है टैमी बोमोंट का कितना ज़्यादा बढ़ चुका है फ्रेया डेविस के ऊपर। तो आज के मैच में ना स्मॉल लीग के लिए काफ़ी क्रूशियल पिक बनने वाले हैं, आप इनको ज़रूर पिक करो। शबनम इस्माइल भी मैं बोलूँगा क्वालिटी बहुत अच्छी है, फास्ट सबसे फास्टेस्ट बॉलर है अभी अगर आप वुमेन्स क्रिकेट की बात करें तो इसमें जो है सबसे फास्टेस्ट है, तो पिक ज़रूर कर सकते हो। जॉर्जिया डेविस सबसे ज़्यादा यूनिक और डिफरेंशियल ऑप्शन आज के मैच में कोई बनाना चाहते हो आप सीवीसी में तो Georgia Davis definitely go for her. आप सीधा सीधा इनको सीवीसी बना के ट्राई कर सकते हो। इन्होंने जो है दो तीन विकेट वाले स्पेल्स भी निकाले हुए हैं अर्ली कुछ मैचेस में, अभी रिसेंट मैचेस में एक एक विकेट ही निकाल रहे हैं क्योंकि इनके जो सेट्स हैं, जो ओवर्स हैं वो घट चुके हैं, कभी दो ओवर मिलते हैं कभी तीन सेट्स मिलते हैं, तो अभी ऐसा चल रहा है, तो इसीलिए। लेकिन स्टिल मैं बोलूँगा आप जॉर्जिया डेविस को ज़रूर अपनी टीम में ट्राई करो। ऑफ ब्रेक बॉलर्स इस वेन्यू पे अच्छा करते हैं तो आप इनको सीवीसी बना के ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं टॉप फाइव, ये सभी इंपॉर्टेंट है इनके टीम से। और बॉलर्स में मैं बता दिया फ्रेया डेविस ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा हैं। आप अगर जॉर्जिया डेविस या शबनम इस्माइल में से कोई एक रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, ठीक है, ये आपके लिए ऑप्शन है। अब इनकी बेंच से कौन खेल सकता है, केटी कोपैक मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन मेरे को नहीं लग रहा कि इन, इन लोग का चेंज करने का कोई भी मन है। एमिली विंडसर है इनकी टीम में, क्लेयर निकोलस है, तो लास्ट सीजन तक क्लेयर निकोलस इनकी टीम का कंसिस्टेंट पार्ट थी, लेकिन अभी बिल्कुल नहीं खिला रहे लोग। ये रिसेंट मैचेस जो वेल्श फायर ने अपनी बॉलिंग स्प्रेड दिखाई है तो वो आप देख सकते हो यहाँ पे। जैसे मैं बोला कि शबनम इस्माइल को 90 से 95 के बीच में डलवाया और 95 टू 100 के बीच में फ्रेया डेविस को डलवाया। ये काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे डिसीजन था। बाकी फ्रेया डेविस ने जो है 76 टू 80 लास्ट जो है match, last to last match उन्होंने बॉलिंग करवाई थी और फ्रेया डेविस जो है 96 टू 100 ऑलरेडी बॉलिंग करवा चुकी हैं दो बार, तो ये कर सकती है, डेथ में बॉलिंग करा सकती हैं। सिर्फ लास्ट मैच है जहाँ पे इनको दो विकेट कंसिस्टेंटली लास्ट ओवर में मिले थे, तो बस उसके अलावा बाकी जो मैचेस में इन्होंने डेथ में बॉलिंग कराई है वहाँ पे ज़्यादा सक्सेस इनको मिली नहीं थी। वेन्यू पे रिसेंट मैचेस, सॉरी जो वेन्यू पे ओवरऑल मैचेस पंद्रह खेले हैं सदर्न ब्रेव ने, ग्यारह जीते, चार मैचेस हारे हैं। दो मैचेस जो वेल्श फायर ने खेले उसमें एक जीता है, एक मैच उन्होंने हारा हुआ है। रिसेंट इस वेन्यू पे तीन मैचेस जो इस सीजन खेले हैं इन्होंने सदर्न ब्रेव ने, तो वो तीनों ही मैचेस को मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, आप आराम से देख सकते हो। डैनी वाइट दो मैचेस में इनका आपको इनिंग अच्छा देखने को मिलेगा, 59 और 61 का। सिर्फ लास्ट मैच है जहाँ पे वो मिस आउट की हैं। और बैटिंग से आपको जॉर्जिया एडम्स एक बार परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे बॉलिंग से दिखेगा और यहाँ पे आपको बैटिंग से आपको परफॉर्मेंस दिख जाएगा। और लॉरेन चिटल ने एक मैच यहाँ पे विकेट निकाला है और यहाँ पे एक विकेट निकाला है। लॉरेन बेल का एक यहाँ पे तीन विकेट का स्पेल है और I think उसके अलावा कहीं पे भी ज़्यादा उनका प्रेजेंस नहीं दिखा है। लेकिन इस वेन्यू पे उनके ओवरऑल रिकॉर्ड आपको मैं आगे दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा क्लियरली आइडिया लगेगा। Chloe Tryon I think across the board इनका ही नाम मेरे को सही लग रहा है, जो आप ट्राई कर सकते हो। बैटिंग बॉलिंग दोनों से जो है काम करके आपको दे सकती है। और सिर्फ लास्ट मैच है जहाँ पे स्मृति मंधाना का परफॉर्मेंस है, उससे एक मैच में ये खेली भी थी इस वाले मैच में I think first अगस्त वाला, और यहाँ पे वो परफॉर्म नहीं कर पाई थी। ये दो मैचेस जो खेले हैं वेल्श फायर ने इस वेन्यू पे, इन दो मैचेस को आप देख सकते हो। टैमी बोमाउंट और हेली मैथ्यूज, ये दो प्लेयर है जो आप पिक कर सकते हो इन स्टैट्स के बेसिस पे। एलेक्स जो ग्रिफिथ्स हैं उनको अभी मौका नहीं मिल रहा है। छः मैचेस हेड टू हेड में खेले गए हैं, चार जीते हैं सदर्न ब्रेव ने, वेल्श फायर ने दो मैचेस जीते हैं, तो यहाँ पे भी सदर्न ब्रेव का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ये recent head to head matches Sophia Gardens Cardiff में इनका रिसेंट हेड टू हेड मैच इस सीजन खेला गया था। 84 बनाए थे सदर्न ब्रेव ने, ऑल आउट हुई थी और वेल्श फायर ने चेस किया, मैच को विन किया। टैमी बोमोंट का 34 चेस करते हुए सैरा ब्राइस के 20 not out. और बॉलिंग से आपको फ्रेया डेविस ने दो विकेट पहला इनिंग में निकाल के दिए, जॉर्ज जॉनसन ने दो निकाले थे और बेथ लैंगस्टन डेविस और हेली मैथ्यूज इनके विकेट्स आपको देखने को मिलेंगे। हेली मैथ्यूज का तीन विकेट है उस मैच में, ठीक है।
अब अगर बैटिंग से देखना चाहते हो, यहाँ पे सदर्न ब्रेव की तरफ से कोई खास परफॉर्मेंस नहीं, लॉरेन चिटल के दो विकेट और टेली कोलमन के जो यहाँ पे आपको एक विकेट देखने को मिलेगा। 2023 वाला मैच है, आप अगर देखना चाहते हो सोफिया गार्डन्स कार्डिफ पे है। The rose bowl Southampton पे इनका रिसेंट मैच 2023 में खेला गया है, 165 बनाया था। वेल्श फायर ने सदर्न ब्रेव चेज नहीं कर पाए, सिर्फ चार रन से जो है मैच को हारे हैं, ठीक है। ये एक जो मैच है जो आप इस वेन्यू पे खेला गया है देख सकते हो। हेली मैथ्यूज 65 का स्कोर और सेकंड इनिंग में स्मृति मंधाना का 70 का स्कोर। बैटिंग से ये परफॉर्मेंस, बॉलिंग से ज़्यादा किसी ने नहीं, बस एलेक्स ग्रिफिथ्स हैं जो मैं बोला कि नहीं खेल रही हैं, बस उसके अलावा सबका एक एक विकेट ही है जितने बॉलर्स ने निकाला है। ये है इनिंग वाइज रिकॉर्ड जो सदर्न ब्रेव के प्लेयर्स ने इस वेन्यू पे खेले हैं रिसेंट मैचेस। जो इस साइड पे आपको दिख रहा है ये बिल्कुल रिसेंट है, और जैसे जैसे आप इस तरफ जाओगे तो आपको दिखेगा पुराने मैचेस, ठीक है। तो इस इस तरफ जाना है तो पुराने मैचेस आपको दिखते जाएंगे, तो आप उस हिसाब से जो है पे इसको रीड कर सकते हो। जो पहला इनिंग में रिकॉर्ड है जो है जॉर्जिया एडम्स का, वो काफ़ी कंसिस्टेंट है, एक विकेट हर मैच में निकाल रही हैं, विकेटलेस एक बार भी नहीं गई। लेकिन सेकंड इनिंग में इनका स्पेल जो है बढ़ जाता है, कभी कभी दो विकेट निकालते हैं तो कभी कभी जीरो विकेट निकालते हैं, लेकिन दो विकेट वाला चांसेस ज़्यादा रहेगा। तो आप सीवीसी बनाना चाहते हो तो ज़रूर बना सकते हो। लॉरेन बेल, जैसे मैं बोला कि पहला इनिंग में थोड़े रिकॉर्ड इनके बेहतर हैं, इंप्रूव नजर आता है, सेकंड इनिंग में थोड़ा ख़राब रिकॉर्ड है, आ, लेकिन मैं यहाँ पे भी अगर आप देखो तो तीन तीन विकेट वाले स्पेल, दो दो विकेट वाले स्पेल आपको दिख जाते हैं, तो कंसिस्टेंटली इस वेन्यू पे अच्छा कर रही हैं, वो एक चीज़ आपके ध्यान में आनी चाहिए। और लॉरेन चीटल जो कि आपको पहला इनिंग में ज़्यादा बेहतर दिखी है, सेकंड इनिंग में इनका उतना ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड इस वेन्यू पर रहा नहीं है। बैटिंग से अगर देखते हो तो माया बुशी है, पहला इनिंग में एक्सीलेंट रिकॉर्ड है, ज़रूर ले सकते हो, ट्राई कर सकते हो। सेकंड इनिंग में मे भी चाहो तो इग्नोर कर लेना, आपके लिए उतना ज़्यादा बेहतर ऑप्शन नहीं है। बाकी यहाँ पे देखो स्मृति मंधाना पहला दूसरा दोनों इनिंग में अच्छा किया है। डैनी वायट पहला इनिंग में एक्सीलेंट है, सेकंड इनिंग में भी पिक कर सकते हो। 67 36 वाली इनिंग्स भी इनकी ऑलरेडी सेकंड इनिंग में आ चुकी हैं, लेकिन ज़्यादा ऑप्शन सीबीसी लायक मेरे को पहला इनिंग के लिए नजर आ रही है, तो पहला इनिंग से ही ट्राई करना, ठीक है। और उसके बिल्कुल अपोजिट में मैं बोलूँगा सोफी लफ सेकंड इनिंग में बेहतर करती हैं, अगर खेलती हैं तो ज़रूर ट्राई कर लेना। ये है मैचअप्स जो आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग मैचअप कोई मेरे को खास लगा नहीं है, बस एक है Hayley Matthews against Georgia Adams जो मेरा यहाँ पे बनता है मैचअप। बाकी क्लोई ट्रियन, शबनम इस्माइल ये नीचे आ जाती हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है मैचअप का देख के। और डैनी वायट अगेंस्ट शबनम इस्माइल नए गेंद के साथ हल्का ट्रबल कर सकती हैं, थर्टी सेवन बॉल्स में सिर्फ ट्वेंटी एट रन दे के तीन बार आउट किया है, तो ज़रूर एक ट्रबल देखने को मिल सकता है। उसके अलावा कोई भी खास मैचअप नहीं, मतलब मेरे को इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आपके लिए नहीं है, आप ज़रूर देखो, आराम से देख सकते हो, सब चीज़ें आप आराम से पढ़ लेना, लेकिन मेरे लिए जो मैचअप इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपके सामने हाईलाइट कर दिया। टीम की बात करता हूँ, फिलहाल ये मेरी टीम होने वाली है। हेली मैथ्यूज मैंने कैप्टन रखा है, जॉस जॉनसन को वाइस कैप्टन रखा है, क्योंकि ये मेरे को ठीक ऑप्शन लग रहे हैं। Off break bowler Hayley Matthews Slow left arm orthodox Jess Jonassen batting bowling दोनों की पाँच के अंदर आ जाती है, तो आई थिंक ज़्यादा कंफर्टेबल लग रहा है मैं, मैं इनके साथ सीवीसी बना के, तो मैं इनको रखा हूँ। बहुत सारे लोग जॉर्जिया एडम्स के साथ भी जाएंगे जो कि काफ़ी ऑब्वियस है, आप अगर जाना चाहते हो तो जा सकते हो। सैरा ब्राइस को रखा है, टैमी बोमोंट का रखा है। बहुत सारे लोग ना यहाँ से जो आई थिंक सोफिया डंकली हैं उनको लेने की कोशिश करेंगे। अगर बैटिंग सेक्शन से लेना चाहते हो तो आप उनको ले सकते हो, लेकिन मैं सोफ टैमी बोमोंट के साथ जाऊंगा। इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं और कुछ मैचेस में इन्होंने अच्छा स्कोर किया है, तो इसलिए मैं इनको ले रहा हूँ। बाकी देखो अगर आप इनके जगह बिल्कुल हटा के कोई एक एक्स्ट्रा बॉलर पिक करना चाहते हो तो वो भी आपके लिए एक एक्सेलेंट चॉइस है, आप वो कर सकते हो, ठीक है। बैटिंग बॉलिंग से मैंने यहाँ पे फ्रेया डेविस, लॉरेन बेल और लॉरेन चीटल को पिक किया है। यहाँ पे अगर आप टैमी बोमोंट ड्रॉप करते हो और उनकी जगह आप यहाँ से या तो जॉर्जिया डेविस ले सकते हो या शबनम इस्माइल ले सकते हो, ये दो ऑप्शन आपके पास रहेंगे। तो ये मेरी टीम है फिलहाल, इसमें कोई भी चेंज होगा, अपडेट होगा, टेलीग्राम पे बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे प्रेस कर लेना। दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then this is TheVolleyGeek signing off.